यह मुगद्मा गवाही में चल रहा है और साड़े 300 गवाहों से जिरा हो चुकी है और लगभग 300 गवाह जो इसमें थे वो डिश्चार्ज हो चुके है और इसी में से कुछ जो है ट्रेस नहीं हुए है लगभग 300 गवाह भी सेस हैं जो कोड जो है तस गवाह 15 गवाह परते दिन के लिए तलब करती है cvi पूरा प्रेट कर रही है की गवाहों को ट्रेस करा करके न्याले में पेश किया जाए लेकिन बहुत लंबा समय बीथ गया है गवाह ट्रेस करना cvi के लिए मुश्किल है फिर भी वो भी प्रियास कर रहे है और प्रते दिन 10 से 15 गवाहों के बीच में लोग तलब किया रह पूरे मामले की प्रक्रिया दो साल में पूरी हो जाए देखे अब इसमें लगभग 300 गवाही से 300 गवाहों में ज्यादा तर गवाह जहां तक की पैस्थितियों को के आकलन से लगता है अभी तक ज्यादा ज्यादा गवाह इसमें परलोग सिधार गए हैं अध़ा बहुतों ने तो अपने अस्थान को ही बदल दिया है निवास अस्थान बदल दिया है जिस कारण से वो ट्रेस नहीं होते हैं फिर भी यह संभावना है कि यह दो-तीन महिने में मलब फर्वरी लास्ट मेरे समझ से यह फर्वरी लास्ट तक इसकी विडेंस पूरी हो जानी चाहिए उसके बाद की क्या प्रक्रिया होगी उसके बाद भी आर्गूमेंट में आ जाएगा मुगदमा और आर्गूमेंट के बाद मुझे लगता है कि मानने उस्तर न्याले के आदेशों का अक्षरसा पालन न्याले भी कर रहे हैं अयोध्या में बाबरी बिध्वन्स की साजिस का आपराधिक मुगदमा विशेश अदालत में चल रहा है बीजेपी के वरिशनेता लाल कृष्ण आडवानी समेत 33 लोगों के खिलाफ जो CBI ने आरोप लगाये थे उनके खिलाफ गवाही की प्रक्रिया अदालत में चल रही है CBI की तरफ से करीब 1024 लोगों को गवाही के रूप में पेस किया जाना था जिसमें अभी तक 3500 लोगों की गवाही हो चुकी है इसके अलावा 300 से अधिक लोगों ने गवाही देने से इंकार कर दिया है उन्होंने अदालत के सामने ये कहा कि उन्हें इसके बारे में कुछ भी नहीं कहना जिसके बाद विसेस अदालत ने उन्हें डिस्चार्ज कर दिया है ऐसे में इसके क्या संकेत और माइने है ये अपने आप में एक बड़ी बात है दिरस्त्रिपाठी एटीवी लखना